दोस्तों, आज की इस video में हम बताने वाले हैं कि आप Play Store के किसी भी एप्लीकेशन का लिंक आप अपनी YouTube वीडियोस के Description में किस तरह से डाल सकते हैं। जी हाँ मेरे दोस्तों, मैंने एक पहले video बनाया था और उसमें बताया था कि आप फ्लिपकार्ट या फिर अमेज़न के प्रोडक्ट का link copy करके किस तरह से आप अपने YouTube वीडियोस में डाल सकते हैं। लेकिन आज के इस video में मैं बताऊँगा कि आप Play Store के किसी भी एप्लीकेशन का link copy करके आप अपने YouTube वीडियोज़ के Description में किस तरह से डाल सकते हैं। तो चलिए हम video को शुरू करते हैं। उससे पहले बता दूँ कि मेरा नाम है राम प्रवेश और आप देख रहे हैं mr ram pravesh चैनल। और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जाकर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी तरह का लेटेस्ट video इस चैनल पे आता रहता है। सो गाइस, तो चलिए हम ज़्यादा देर न लगाते हुए हम video को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, अभी हम आ गए हैं अपने मोबाइल फ़ोन के स्क्रीन पर। तो चलिए हम video को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको जाना होगा आपके मोबाइल के Play Store में। तो आप देख सकते हैं ये है हमारे मोबाइल में Play Store. यहाँ से हम सिंपली एक बार इसको ओपन कर लेते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे दिख जाएगा सर्च बार, तो आपको इस सर्च बार में क्लिक कर देना है और आपको जिस भी एप्लीकेशन का आपको लिंक चाहिए उस एप्लीकेशन का नाम यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है। तो जैसे कि हम यहाँ पे सर्च कर लेते हैं Instagram, Instagram लिख के यहाँ पे सर्च करते हैं और यहाँ पे हमारा Instagram जो है एप्लीकेशन यहाँ पे आ जाता है कुछ इस प्रकार से। उसके बाद आपको यहाँ पे कोने में three line option, three dot option दिखेगा, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे शेयर वाला ऑप्शन पे आपको एक बार क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपको जाना है व्हाट्सअप वाले ऑप्शन में, तो व्हाट्सअप वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और आपको यहाँ से किसी एक पर्सन को भेज देना है। तो हम किसी एक आदमी को भेज देते हैं, इसके ऊपर क्लिक करना है और इसके ऊपर क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपको जो है Instagram एप्लीकेशन का लिंक यहाँ पे आपको बन के आ जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे सेंड कर देना है यहाँ से। उसके बाद आपको यहाँ से ये जो लिंक है आपको यहाँ से इसको थोड़ी देर यहाँ पे थोड़ी देर दबा के रखेंगे, यहाँ पे लिंक्ड लिंक कॉपीड हो गया, यानी कि हमारा जो लिंक है ये कॉपी हो गया हमारे सिस्टम में। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से हम बैक जाएंगे और हम अपने वाई टी स्टूडियो, अगर आप एक यूट्यूबर है तो आपको वाई टी स्टूडियो के बारे में पता होगा, तो हम वाई टी स्टूडियो ओपन कर लेते हैं। और जैसे आप वाई टी स्टूडियो ओपन करेंगे तो आपका वाई टी स्टूडियो कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे आपको जिस भी video के अब अंदर आपको अपना एप्लीकेशन का लिंक डालना है उस video को आप खोल लीजिए। तो हम सिंपली यहाँ से हम एक video यहाँ से ओपन कर लेते हैं और यहाँ से ओपन करने के बाद यहाँ इस पेंसिल वाले पे हम, हम क्लिक कर देते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखेगा। इसके बाद आपको यहाँ पे इस पेंसिल वाले पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपका YouTube video का Description खुल जाएगा। अब आप इस Description में जहाँ पे भी आप उस एप्लीकेशन का लिंक पेस्ट करना चाहते हैं उस जगह पे आप यहाँ पे हम क्या करते हैं, यहाँ पे थोड़ी देर हम इसको दबा के रखते हैं। उसके बाद यहाँ हमारा यहाँ पे पेस्ट का ऑप्शन आ जाएगा, इस पेस्ट वाले ऑप्शन पे हम क्लिक कर देंगे और आप देख सकते हैं हमारा जो एप्लीकेशन का लिंक है यहाँ पे, यहाँ पे आ चुका है। उसके बाद यहाँ पे बैक कर देंगे और यहाँ पे सेव वाला जो ऑप्शन है इस सेव वाले ऑप्शन पे हम क्लिक कर देंगे। तो हमारा इस video के अंदर Description में उस एप्लीकेशन का जो लिंक है यहाँ पे डाला गया। तो कुछ इस प्रकार से आप अपने YouTube video के Description में किसी भी एप्लीकेशन का लिंक डाल सकते हैं, किसी भी ऐप का लिंक डाल सकते हैं। गाइस, उम्मीद करता हूँ आपको ये आज का video पसंद आया होगा। अगर video पसंद आया है तो प्लीज़ video को लाइक कीजिए अगर इस चैनल पे आप पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि इसी तरह का लेटेस्ट वीडियो इस चैनल पे आता रहता है। गाइस अगर आपके मन में कोई क्वेश्चन एंड सवाल चल रहा है तो आप मुझे नीचे कमेंट करके बता सकते हैं, मैं उसका आंसर ज़रूर दूंगा। सो गाइस तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। बस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.